हेलो स्टूडेंट, welcome. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चैप्टर टू आत्म एवं व्यक्तित्व। चैप्टर वन मैं आपके साथ रिकवर कर चुकी थी, उसको हमने एनसीईआरटी सॉल्यूशन भी कर लिए थे उसके, और बहुत ही इजी लैंग्वेज में मैंने वो आपको चैप्टर समझाने की कोशिश की है। तो प्लीज़ आप अपने हैंड रिटन नोट्स बनाना स्टार्ट कीजिए और चैप्टर वन के हैंड रिटन नोट्स बनाइए। आप वीडियो आराम से सुनिए। मैंने बहुत ही मेन मेन पॉइंट लेकर आपको चीज़ें एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा टफ लैंग्वेज में ना पढ़ना पड़े, आपको इजी लैंग्वेज में सबको समझ में आ जाए। तो आज हम पढ़ेंगे आत्म एवं व्यक्तित्व। आत्म एवं व्यक्तित्व क्या होता है, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बात समझाना चाहती हूँ कि कोई कोई बच्चे होते हैं भाई Psychology से डरते हैं कि Psychology जो है ना वो बहुत ही डिफिकल्ट सब्जेक्ट है, बट ऐसा नहीं है। Psychology डिफिकल्ट सब्जेक्ट नहीं है। Psychology को आपको पढ़ना है अपने ऊपर अप्लाई करके। आप हर कॉन्सेप्ट अपने ऊपर अप्लाई करके ही पढ़ेंगे। कोई भी कॉन्सेप्ट पढ़ा रही हूँ आप अपने ऊपर ही अप्लाई करेंगे कि इस जगह पे अगर हम होंगे तो क्या होगा। तो Psychology बेसिकली यही है। मैंने जैसे कि आपको पहले वीडियो में भी बताया था कि Psychology मतलब manovigyan, इसका मतलब होता है आत्मा का अध्ययन, ठीक है। तो इसका मतलब आप अपने बारे में पढ़ रहे हैं यहाँ पर। और इस चैप्टर में स्पेशली ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आत्म एवं व्यक्तित्व, इंग्लिश में सेल्फ एंड पर्सनालिटी कहते हैं। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये आपको हेल्प करेगा कि भाई सोसाइटी में आपको कैसे कैसी चीजों पे क्या क्या रिएक्ट करना है, या अगर आप अभी तक सोसाइटी को अडेप्ट नहीं कर पाए हैं तो क्या प्रॉब्लम आ रही है जिसकी वजह से सोसाइटी को आप अडेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो ये सब चीजें आपको इस चैप्टर में क्लियर होंगी। तो अब सबसे पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। इंट्रोडक्शन क्या क्या हम पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद हमें क्या क्या सीखने को मिलेगा। तो पढ़ने के बाद हमको क्या सीखने को मिलेगा, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। आपको पढ़ने के बाद सीखने को मिलेगा आत्म के संप्रत्यय का वर्णन कर सकेंगे, व्यवहार के आत्म नियमन का कुछ तरीके को सीख सकेंगे। मतलब आत्म के संप्रत्यय मतलब सेल्फ कॉन्सेप्ट। सेल्फ कॉन्सेप्ट मतलब कि अपने बारे में आप कुछ जानेंगे, अपने बारे में आप पढ़ेंगे। फिर उसके बाद व्यक्तित्व के संप्रत्यय की व्याख्या कर सकेंगे। व्यक्तित्व मतलब क्या होता है? व्यक्तित्व मतलब होता है पर्सनालिटी। पर्सनालिटी, अब आप लोग सोचेंगे पर्सनालिटी तो वो होती है कि भाई एक बहुत अच्छे से कपड़े पहन रखे हैं, बहुत अच्छे से हेयर स्टाइल कर रखा है, बहुत सारे ऑर्नामेंट्स पहन रखे हैं, तो वही पर्सनालिटी है। लेकिन ऐसा नहीं होता, वो पर्सनालिटी नहीं है। पर्सनालिटी मीन्स Psychology में बहुत ही अलग होता है, वो हम आगे पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे। व्यक्तित्व के अध्ययन, उपागम के बारे में पढ़ेंगे, भाई इसके क्या उपागम होते हैं पर्सनालिटी के, वो पढ़ेंगे। फिर उसके बाद स्वस्थ व्यक्तित्व के विकास के संदर्भ में अंतर्दृष्टि विकसित कर सकेंगे। स्वस्थ व्यक्तित्व, अब स्वस्थ व्यक्तित्व आप सोचोगे बहुत ही हेल्दी पर्सन होगा, वो हेल्दी पर्सन वेट भी इक्वल होगा, सॉरी वेट भी बहुत अच्छा होगा, हाइट भी बहुत अच्छी होगी, कभी फीवर नहीं हुआ, कभी जुकाम नहीं हुआ, कभी खांसी नहीं हुई। नो, स्वस्थ व्यक्तित्व की डेफिनेशन आपकी नजर में बहुत ही गलत है। वो व्यक्ति स्वस्थ नहीं कहा जाता।
मान लीजिए वो व्यक्ति बिल्कुल वेट वाइज सही है, हाइट वाइज सही है, उसको कभी बुखार नहीं है, उसको कभी जुकाम नहीं हुआ, लेकिन वो अंदर से बहुत दुखी है, अंदर से बहुत परेशान है, तो वो व्यक्ति स्वस्थ नहीं होगा अकॉर्डिंग टू Psychology. फिर व्यक्तित्व मूल्यांकन के लिए कुछ तकनीकों का वर्णन कर सकेंगे। व्यक्तित्व मूल्यांकन मतलब क्या होता है? अब आप ह्यूमैनिटीज में हैं अगर, तो आपकी Psychology की टीचर अलग होगी, सोशियोलॉजी की टीचर अलग होगी, इंग्लिश की टीचर अलग होगी। आपको पसंद है Psychology की टीचर, आपके फ्रेंड को पसंद है सोशियोलॉजी की टीचर, तो अब क्या होगा, इन दो टीचरों में डिफरेंस किया जाएगा और फिर आपसे पूछा जाएगा कि यस, आपको क्यों Psychology की टीचर पसंद है और आपके फ्रेंड को क्यों सोशल, सोशियोलॉजी की टीचर पसंद है। तो हम क्या करेंगे, हम दोनों टीचरों की पर्सनालिटी का असेसमेंट कर लेंगे। तो यही इस चैप्टर में पढ़ने के बाद हम इन सब चीजों को जान पाएंगे। उसके बाद इंट्रोडक्शन है कि भाई आप इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ेंगे। पहले आप आत्म एवं व्यक्तित्व पढ़ेंगे, फिर आत्म का संप्रत्यय पढ़ेंगे, फिर आपके संज्ञानात्मक एवं व्यवहारात्मक पक्ष पढ़ेंगे, संस्कृति एवं आत्म पढ़ेंगे, व्यक्तित्व का संप्रत्यय पढ़ेंगे, व्यक्तित्व के अध्ययन के प्रमुख उपागम पढ़ेंगे, व्यक्तित्व का मूल्यांकन पढ़ेंगे। तो ये सब आप इस वीडियो में, सॉरी इस वीडियो में नहीं, इस चैप्टर में आप पढ़ेंगे। फिर उसके बाद अब देखिए, आप इस इस मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आप क्या क्या पढ़ लेंगे। अब बेसिकली ये जो चैप्टर है ना, आपको क्या समझने में हेल्प करेगा, आपको ये समझने में हेल्प करेगा कि भाई जो आप हो या फिर दूसरे हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में कैसे बिहेव करते हैं, उनका जो थॉट है वो डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में कैसे चेंज हो जाता है, आप वो भी इस चैप्टर में पढ़ेंगे। अब हम बेसिकली बहुत ही इंटरेस्टिंग के साथ बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को लेकर आए हैं। यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक आया है अब हमारे सामने, वो है आत्म एवं व्यक्तित्व, मतलब कि सेल्फ एंड पर्सनालिटी। अब सेल्फ क्या है, देखिए दो चीजें यहाँ पे, सेल्फ और पर्सनालिटी। सेल्फ क्या होता है, पर्सनालिटी क्या होता है। सेल्फ वो होता है जो हम अपने बारे में व्यूज होल्ड करते हैं। जैसे मैं पूछूं आपसे आप कौन है, तो आप क्या कहोगे कि I am Rahul या I am Nehha, ठीक है, I am very honest person, मैं बहुत ईमानदार हूँ। आप तो आप ये सब अपने बारे में बता सकते हो। तो आपका नाम, आपकी बिलीफ्स, आपकी क्वालिटी, ये सब कुछ सेल्फ में आती है। कोई भी आइडियाज आप अपने बारे में होल्ड करते हो, that is self. अब पर्सनालिटी क्या होती है, मतलब व्यक्तित्व क्या होता है। तो देखो जो एक इंसान होता है ना, वो बहुत ही रिस्क टेकर होते हैं। मतलब कि जैसे मार्केट में कोई फोन लॉन्च हुआ है तो वो फोन ले आया, या आ, कोई गाड़ी लॉन्च हुई है तो वो गाड़ी ले आया। तो क्या क्या बिना गाड़ी के उसका काम नहीं चल रहा था? अगर लाया तो भी ठीक है और कोई पर्सन नहीं लाया तो भी ठीक है। तो बेसिकली इसे ही को हम पर्सनालिटी कहते हैं। ऐसे हमें और लोगों को देखने को मिलते हैं, मतलब जो ज्यादा बात करते हैं, जो कम बात करते हैं, जो ज्यादा रोते हैं, जो ज्यादा हंसते हैं। तो ये सब क्या होती है, पर्सनालिटी होती है कि जो बहुत मेहनती होते हैं कोई कोई, और कोई कम मेहनती होते हैं, कोई कम सोता है, कोई ज्यादा सोता है। तो यही क्या होता है, यही पर्सनालिटी होता है। तो आज हम बात करेंगे मोड ऑफ सेल्फ की। अब आपने एक चीज देखी है कि भाई आपको बचपन में एक एक्टिविटी दी जाती थी, एक्टिविटी दी जाती थी जिसमें टीचर आपको बोलती थी कि बच्चों write an essay on myself, आपको माई सेल्फ लिखने को दिया जाता था। तो आप उसमें क्या क्या लिखते थे? I am Nehha, I am this year old, I am girl, I am honest person. तो ये एक्टिविटीज आपको क्यों दी जाती थी? आपने कभी सोचा है कि ये एक्टिविटीज आपको क्यों दी जाती थी? ये एक्टिविटीज आपको इसलिए दी जाती थी जिससे कि आप अपने बारे में कुछ समझें, आप अपने बारे में कुछ जानें, आपको अपने बारे में कुछ पता चले कि आप कौन हैं, आप क्या चाहते हैं, आप अपनी लाइफ में क्या करना चाहते हैं। तो आज मैं ना आपको एक होमवर्क देती हूँ। आपका होमवर्क ये है कि आप पेन लेंगे, पेपर लेंगे, उसमें आप अपने बारे में टेन लाइंस लिखेंगे। मतलब आपको अपने बारे में, मतलब माई सेल्फ लिखना है आपको टेन लाइंस। तो ये मेरी गारंटी है कि कहीं ना कहीं कुछ ऐसा पॉइंट आएगा जहां पे आपका हाथ रुक जाएगा, आपका पेन वहीं रुक जाएगा। आप बहुत देर तक सोचोगे अपने बारे में कि अब मैं क्या लिखूं। तो यही बात मैं आपको समझाना चाहती हूँ। अब उसके बाद है कि अगर हम न्यू बॉर्न चाइल्ड देखें तो न्यू बॉर्न चाइल्ड क्या है, उसे ना अपने बारे में उतनी अवेयरनेस नहीं होती है, पर जैसे जैसे ना वो ग्रो करता रहता है उसके सेल्फ अवेयरनेस बढ़ती रहती है। वो कैसे बढ़ेगी भाई? उसके पेरेंट्स हेल्प करेंगे, उसके फ्रेंड्स हेल्प करेंगे, उसकी सोसाइटी हेल्प करेगी। जैसे जैसे वो बड़ा होता रहेगा, लोगों से मिलेगा, उसके एक्सपीरियंस भी बढ़ते रहेंगे। अच्छे लोगों से मिलेगा तो अच्छे एक्सपीरियंस होंगे, बुरे लोगों से मिलेगा तो बुरे एक्सपीरियंस होंगे। उसको पता चल जाएगा कि हाँ भाई कि ऐसा भी होता है सोसाइटी में। तो जब वो बड़ा होगा तो उसे पता चलेगा कि भाई अपने बारे में पता चलेगा। क्या पता चलेगा कि भाई जब गेम होती है और मैं गेम में हार जाता हूँ तो मैं रोता हूँ। तो इसको ये पता है कि जब गेम होती है और गेम में जब मैं हार जाता हूँ तो मैं बहुत रोता हूँ। ये आपको भी तो अभी भी अपने बारे में पता होगा कि भाई कि जब एग्जाम्स आते हैं और एग्जाम्स में जब मेरा रिजल्ट आता है और मैं अपने फ्रेंड के साथ उसे कंपेयर करती हूँ तो मैं बहुत जेलस फील करती हूँ। तो इसी इसी को ही तो हम कहते हैं ना सेल्फ अवेयरनेस, मतलब कि आप अपने बारे में कितना समझते हो, खुद को कितना समझते हो। तो देखिए बेसिकली ना दो तरीके के सेल्फ होते हैं बच्चों, दो तरीके के सेल्फ सेल्फ होते हैं। वो कौन कौन से होते हैं? सबसे फर्स्ट जो सेल्फ होता है दैट इज आपका पर्सनल आइडेंटिटी, व्यक्तिगत अनन्यता। तो ये क्या होता है पर्सनल आइडेंटिटी? देखिए, पर्सनल आइडेंटिटी मतलब होता है कि वो एट्रीब्यूट जो आप खुद को असाइन करते हैं। असाइन इन द सेंस आप अपने बारे में लिख रहे हैं, जैसे I am Nehha, मैं Nehha हूँ। I am a girl, मैं लड़की हूँ। I am a good dancer, मैं बहुत अच्छा डांस करती हूँ। यहाँ पे आप अपनी पोटेंशियलिटी के बारे में बता रहे हैं, मतलब आप अपनी क्वालिटी के बारे में बता रहे हैं, मतलब आप अपनी क्षमताओं के बारे में बता रहे हैं, आप अपने विश्वासों के बारे में बता रहे हैं कि that I believe in God, मैं भगवान पे विश्वास रखती हूँ। यहाँ पे आप खुद के बारे में बता रहे हैं, उसको ही हम कहते हैं personal identity, that is personal अनन्यता। उसके बाद आ जाता है सामाजिक अनन्यता, मतलब सोशल आइडेंटिटी। इसका मतलब क्या होता है कि यहाँ पे वो एक्सेप्ट आप इंक्लूड करते हैं जो आप अपने कल्चर और ग्रुप से जुड़े होते हैं। मतलब जैसे कि I am ब्राह्मण, मैं मुस्लिम हूँ, या मैं क्रिश्चियन हूँ, या मैं सिख हूँ, ठीक है, मैं नॉर्थ इंडियन हूँ, मैं वेस्टर्न इंडियन हूँ। तो यहाँ पे आपका क्या है कि कल्चर और रिलीजियस आपको जोड़ रहा है एक सोशल आइडेंटिटी के साथ। उसके बाद अब हम क्या पढ़ेंगे, उसके बाद आ जाता है आत्मगत रूप से, सॉरी आत्मगत रूप में आत्म एवं वस्तुगत रूप में आत्म। अब ये क्या होता है, देखो बेसिकली ना इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम दो चीजों के बारे में देखेंगे, आत्मगत वस्तुगत। क्या होते हैं ये दोनों, आत्मगत और वस्तुगत क्या होते हैं। देखिए आत्मगत को अगर हम इंग्लिश में बोलें सेल्फ एज अ सब्जेक्ट। देखिए मैं इंग्लिश में इसलिए आपसे बोलती हूँ, कई बार मैं इंग्लिश में टॉपिक इसलिए बोलती हूँ क्योंकि कई बार क्या होता है ना कि इंग्लिश में टॉपिक बोलने से ही सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। तो आत्मगत का मतलब होता है self as a subject. Self as a subject क्या होता है, जैसे कि आप पूछो आप कौन हो, आपने किसी पर्सन से पूछा आप कौन हो, तो वो पर्सन आपको आंसर देता है आई एम द डांसर. यहाँ पे वो खुद को मेंशन कर रहे हैं, यहाँ पे वो खुद के बारे में बता रहे हैं कि हाँ I am the I am the dancer, ठीक है। उसके बाद वस्तुगत क्या होता है, वस्तुगत होता है जैसे कि यहाँ वो ऑब्जर्व हो रहा है, ऑब्जर्व इन द सेंस कि जैसे कोई पर्सन है, पर्सन कह रहा है कि भाई कि मतलब सबसे पहले सब्जेक्ट में आता है कि मैं ऐसा हूं, मैं ऐसा ही हूं। सब्जेक्ट में पर्सन क्या बोलता है कि मैं तो ऐसा ही हूं, हाँ मैं तो पहले से ही ऐसा ही था। लेकिन ऑब्जेक्ट में मतलब वस्तुगत में पर्सन क्या बोलता है कि मैं तो ना चिड़चिड़ा इस पर्सन की वजह से बन गया, या मुझे ना ज्यादा गुस्सा आता है इस पर्सन की वजह से आता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, आत्मगत में जो कुछ करता है वो वही करते हैं, और यहाँ वस्तुगत में क्या है कि जो किसी चीज से प्रभावित होते हैं।
ठीक है, बेसिकली अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में आपको इजी लैंग्वेज में बोलूं कि सेल्फ एज अ सब्जेक्ट मतलब आत्मगत क्या है, जब भी होगा तो पर्सन अपने बारे में जानता होगा, ठीक है, कि हाँ मैं ऐसा ही हूँ। और सेल्फ एज अ ऑब्जेक्ट में मतलब वस्तुगत में पर्सन मेंशन करेगा कि भाई मैं इसकी वजह से ऐसा हो गया, तो उसी को ही हम आत्मगत और वस्तुगत बोलते हैं। अब हमारा नेक्स्ट आता है, बेसिकली नेक्स्ट हम पढ़ेंगे आत्म के प्रकार। देखिए ये ना डिफरेंट टाइप्स के, यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्फ होते हैं। डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्फ बोले तो जब हम नए नए लोगों से मिलते हैं तो क्या इमेज आती है? भाई इमेज आती है सेल्फ की। क्यों आती है? आत्म, आत्म की आती है। क्यों आती है आत्म की इमेज? भाई हम नए नए लोगों से मिल रहे हैं तो हमें पता चलेगा कि हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, मैं कहाँ स्टैंड कर रहा हूँ, मैं कहाँ आता हूँ, मेरा लेवल कहाँ है, वो आ जाता है। अब हमने देखा होगा कि जैसे बचपन में जब बच्चा होता है तो उसे भूख लगती है तो वो मुंह से नहीं बोलता कि हाँ मुझे भूख लग रही है, लेकिन जब बड़ा होता है तो वो समझाने लग जाता है कि हाँ मैं भूखा हूँ, I am hungry. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या क्रिएट हो रहा है, यहाँ पे बेसिकली क्रिएट हो रहा है उसका बायोलॉजिकल, आप कह सकते हैं उसका बायोलॉजिकल सेल्फ क्रिएट हो रहा है। Biological self in the sense कि भाई उसकी जैविक क्षमता क्रिएट हो रही है उसकी। ठीक है, तो जैविक क्षमता क्रिएट हो रही है उसकी यहाँ पे। तो अब वही वही बच्चा क्या है कि जब बड़ा हो जाता है ना थोड़ा, देखिए ये सब पर्सनल सेल्फ में आएगा। देखिए यहाँ पे क्या है कि सेल्फ जो है, सेल्फ दो तरीके के आ गए यहाँ पे, व्यक्तिगत आत्म पर्सनल सेल्फ और सामाजिक आत्म सोशल सेल्फ। तो जो मैं आपको भी समझा रही हूँ पर्सनल सेल्फ समझा रही हूँ कि पर्सनल सेल्फ में क्या होता है, जब बच्चे को भूख लगती है, जब बच्चा छोटा होता है वो समझा नहीं पाता, जब बच्चा बड़ा होता है तो वो बोलने लगता है यस I am hungry. फिर वो और बड़ा होता है तो यहाँ पे उसके बायोलॉजिकल चीजों में चेंज आ रहा है, तो जब वो और बड़ा होता है तो उसको क्या अब आ जाता है, उसको भाई पर्सनल होने लगता है। पर्सनल मतलब कि हाँ यहाँ मेरा पर्सनल फोन होना चाहिए, मेरा पर्सनल लैपटॉप होना चाहिए, या मैं अपने खुद के फ्रेंड्स के साथ अकेले बाहर घूमने जाऊं, या मैं अपने दोस्तों के साथ घूमने जाऊं। तो उसमें क्या है, उसमें एक साइकोलॉजिकली फ्रीडम चाहिए, उसको आज़ादी चाहिए साइकोलॉजिकल। तो यहाँ पे उसको साइकोलॉजिकल नीड्स भी बढ़ने लग गई है, तो यहाँ पे उसका एक पर्सनल सेल्फ इमेज बनने लग गया। ठीक है, उसके बाद हमारा आता है बेसिकली सोशल सेल्फ। अच्छा, इसमें पर्सनल सेल्फ में आपको एक और चीज बताती हूँ। पर्सनल सेल्फ में पर्सनल कंफर्ट भी आता है, मतलब कि हम बात करें व्यक्तिगत आता है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता आता है, मतलब बच्चे को फ्रीडम चाहिए, उसका खुद का पर्सनल व्यक्तिगत उत्तरदायित्व आता है, व्यक्तिगत उपलब्धि आती है, व्यक्तिगत सुख सुविधाएं आती हैं। मतलब कि यहाँ पे बच्चे का पर्सनल कंफर्ट जोन भी आ जाता है। कंफर्ट जोन मतलब वो अपने कंफर्ट जोन में ही रह के काम करेगा, वो अब कंफर्ट जोन से बाहर निकल के काम कर ही नहीं सकता, मतलब सुख सुविधाओं में ही काम करेगा। अगर वो सुख सुविधा उसको वहां नहीं मिली तो वो काम नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि फिर अब उसके बाद जो बच्चा होता है वो अपने खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है हर एक्ट का, मगर अगर उसने अच्छा किया है तो वो अप, उसे अपने अच्छे के लिए वो खुद ही रिस्पॉन्सिबल होगा, अगर उसने कुछ बुरा किया है तो उस बुरे के लिए वो खुद ही रिस्पॉन्सिबल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक ये भी एक इमेज, एक ये भी कॉन्सेप्ट आ जाता है। तो आई होप आपको समझ में आएगा। उसके बाद हम चलते हैं सामाजिक आत्म। अब सामाजिक आत्म क्या होता है? सामाजिक आत्म क्या होता है कि बेसिकली यहाँ पे हम और लोगों के रिलेशन से हमारी इमेज होती है। जैसे कि जैसे कि मान लीजिए आप एकता, संबंधन, त्याग, समर्थन अथवा भागीदारी जैसे जीवन के पक्षों पर बल दिया जाता है। मतलब यहाँ पे बेसिकली है यूनिटी हो गई आपकी, अगर इंग्लिश में बोलूँ यूनिटी, कॉर्पोरेशन, सेक्रीफाइसिंग, इन सब चीज़ों पे बल दिया जाता है। इन सब चीज़ों से और लोगों के साथ रिलेशन डेवलप किया जाता है कि जैसे कि फॉर एग्जांपल हम बच्चे को बोल रहे हैं कि बेटा आप जब स्कूल जाओ तो आप अपना लंच शेयर ज़रूर करना, या जब आप टीचर को देखो तो उनको गुड मॉर्निंग विश ज़रूर करना। तो यही हमारा क्या आ जाता है, यही हमारा सोशल सेल्फ आ जाता है। तो आई होप आपको बहुत अच्छे से ये चीज़ें समझ में आई होंगी। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आऊँगी नया concept, new concept, next concept हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है हमारा आत्म का संप्रत्यय। आत्म का संप्रत्यय और uh, कोशिश करेंगे कि हम रिकवर कर लें आत्म के संज्ञानात्मक एवं व्यवहारात्मक पक्ष में। तब तक के लिए thank you so much and please अपनी लर्निंग कंटिन्यू रखिए एंड जो आपके नोट्स हैं वो अपने हैंड रिटन नोट्स बनाती रहिए। Thank you so much.